हालो एरिवान डाटा इंट्रिप्रेटेशन के स्रीज में आपका स्वागत है चलते हैं हम लोग डियाई के सवालों की और जो लोग मेरे बारे में या दियाई एस्टेडी पुऑइंट के बादे में जानना चाहते हैं इस वीडियो को पॉष्च करके एकुपर के पूरी जनकारी ले अकल dobrór पहला वहान लोगका क्या बोल रहुत है रदियाय को समझते हैं फाना डियाई वह बूल रहा है इनके की टोटल प्रोड़क्शन है उसको इंडिकेट किया यानि की टोटल प्रोड़क्शन 12000 है राज का परसांटेज क्या है 20 देव का परसेंटेज क्या है 16 इसी तरीके से एंड सो ऑन आगे दिये हुए ठीक है फिर नीचे क्या देर रखा है बिलो बार ग्राफ सोग the percentage breakup of production of various items by the same farmers वही फार्मर्स के द्वारा जो production हुआ है आइटम का उनका डाटा को यहां पर इंडिकेट किया जैसे राज जो है 28,000 का 20% प्रोड्यूस कर रहा है अब 20% में जो प्रोड्यूस कर रहा है 20 परसेंट राइस है 24 परसेंट वीट है 16 परसेंट टी है 40 परसेंट क्या है बस इतना ही ठीक है अब दोगोई सवाल में पहला सवाल में क्या बोल रहा है production of oil seeds from Raj and Hari are approximately what percentage of production of wheat from Raj and Guru taken together ठीक है राज और हरी का oil seed का production wheat का production राज और गुरू के से कितना परसेंट है ठीक है तो जब भी तुम्हें परसेंट या रेसे निकालने के लिए बोले original data ignore कर दिया करो ठीक है तो चलो पहले हम लोगी बात करते हैं कि पहले जो निकालना है oil seed का निकालना है तो oil seed का हम लोग बात कर लिए oil seed में राज का क्या पार्ट है राज का 20 बोलेंगे और यहां पर उसको मिलता है 40 यानि कि कितना हो जाएगा 20 गुने में इसको 40 कर दिए ठीक है फिर हरी में बात करते हैं oil seed का तो हरी का total कितना है 18 है हरीका oil seed कितना है हमारा तीस है यानि कि berry प्लस कर दिया 18 प्लस में तीस यह हो गया oil seed का फिर बात कर लो यहां से तुम wheat की बात कर लो ठीक है वीट का तुम बात करोगे तो wheat का किसका बात करना है राज का राज का वीट हो जाएगा 20 का 24 परसेंट ठीक है वीट कितना है 24 परसेंट है याने की 20 का 24 परसेंट ठीक है फिर आगे देखो कि आगे वीट हो गिया राज का गुरू का बात करो गुरू का देखो वीट है 30 परसेंट और गुरू का परसेंटेज कितना है 24 यानि कि 24 गुने 30 कर दो तुम्हें निकालना तो परसेंटेजी है ठीक है तो थोड़ी सवाल को असान बनाने के लिए ना कि अगर इसको थोड़ा रेशियो में ले आओ ठीक है रेशियो में जब ले आओगे तुम तो इसे जब काटोगे तो 4 से यह कट जाएगा 10 बार में ठ हे चार से जब काटोगे तो यहां पूरापुरीनी काट रहा है तो यक वार दो से यहां काट दो 15 audition को 4 से कट गिमिल गया चार से अच्दिया फिर 6 बार में परसेंटेज जब हम लोग निकालते हैं तो क्या होता है आउट आउट ओफ रॉट निकालते हैं तो क्या होता है आउट अफ हंड्रेट इससे बदलने के लिए क्या करना ओगो 3 से भी से भाइड जब दो तो चहांड़ा देखो 300 तो पूरा-पूरी कर गया नहीं की वह 100 तो द लोगे तो यही 112 परसेंट लिया गया है से इसी एक साथ हमारा जो एंसर है option number B 112 ठीक है तो चीजों को सम्झों कि यहां पर जब भी तुम्हें percentage वगरा निकालने के लिए बोले तो उसमें तुम्हें और इसमें डाटा का जो एवरेज प्रोडक्शन है वो तुम्हें निकालने के लिए सवाल में यहां पर तुम क्या कर रहे होगे कि हर एक का तुम यहां से तुम जो कॉमन ले सकते हो क्या कॉमन ले सकते हो 28,100 क्योंकि यह सारी चीजें हर बार जाएंगे 28,000 का फिर तुम लोगे अगर देव का बात करो तो सबसे पहले 16% ठीक है फिर उसका देव का देख लो तुम्हारा कितना है तो 24% कुछ इस तरीके से तुम आगे बढ़ोगे तुम या तो यह करोगे यहां पर सुम कॉमन देख रहे हो कि 28,000 बटे में 100 गुने 100 जो है हमारा वो कॉमन आता चला जा रहा है ठीक है तो चुलो कॉमन लेके हम लोग देखते है कॉमन लेके कैसे करना है कॉमन में देखो क्या होगा कि अगर राजका बात करेंगे तो राजका 20 है और यहां से उसका 20 लेना है यानि कि 20 गुने में 20 ठीक है फिर 16 है जहां से 24 है तो क्या लेंगे 16 गुने में 24 इसी तरीके सा आगे बढ़ेंगे 24 गुने में 32 फिर 18 गुने में 20 और 22 गुने में 30 ठी कि आउट ओफ कितना आउट ओफ हमारा हो जाएगा अठाइस जार बटे में सौ गुने में सौ ठीक है दो जीरो एक तीन जिरो यहां से खतम हो गया अब चुकि हमें एवरेज निकालने के लिए बोला है इस पूरे को हम लोग क्या करेंगे पांस से डिवाइड कर दिया हम इस तरीके से सारा चीजों को जोडने के बाद यह हमें कुछ इस तरीके से मिलेगा 2572 बटे में 5 गुने में 28 बटे में हमारा 10 ठीक है अब देखो यहीं से सफर शुरू हता है कि इससे सॉल्व कैसे करना है जहां से तुम देखो इससे तुम लिख सकते हो 2572 गुने में 28 बटे में कितना 50 अगर नीचे भी टू से गुना ओपर भी टू से गुना कर देता है तो क्या हमें मिलेगा 2572 गुने में 56 बटे में यहां से हैंडिल कर सकते है 25.72 को में लोग क्या लिख सकते है 25 प्लस में 0.7 7 नी रहने दो गुना क्या करना है 56 25 गुने 56 करोगे तो यह तुम्हें देगा 1400 ठीक है तुम्हारा 1400 तो आ गिया अब 0.7 गुने 556 कर दो ठीक है तो तुम देखो 56 का जब तुम 0.1 निकालोगे त यह तुम्हें देगा 5.6 तो यहां पर 0.7 निकालना है तो 5.6 गुने में क्या निकाल दो 7 से मल्टिप्लाइ कर दो तो लगभग में यह तुम्हें 35 ठीक है लगभग में यह तुम्हें कितना देगा 35 तो 1400 में तुम जब 35 जोड़ोगे तो 1400 में 35 जोडने के बाद तुम्हें आप तुम 1435 के प्रॉक्स देखो कौन सा ऑप्सन मिल रहा है तो में 1440 इसलिए हम लोग नहीं यहां पर इसे प्रॉक्स में 1440 लिया है अभी चुकि 72 था हम लोगा यहां पर सिर्फ 7 लिया था तो इस जीजो को हम लोग नहीं है से लेके चल सकते हैं कि लगभग में एकदम नियरस्ट लेते चलेंगे क्योंकि सारा ओप्सन देखो क्लोज है ठीक है और इस तरीके सी सब सवाल को सॉल्फ करेंगे ठीक है चलो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं थर्ड नमबर थर्ड नमबर में हम लोगा क्या बोल रहा कि इस सब्सक्राइब करेंगे तो देव हमारा है कितना परसंट सोला परसंट लिग दिया हम लोगने सोला यह बढ़ जारा है 25 ज्यानी किया हो दा रहा है 120 इसका रेशियो निकालना है तोम्हें किसके साथ राज का ओयल सीट के साथ राज का है कितना तुम्हारा बीस परसंट आर наши scholars उसका है तुम्हारा राज गा 40 यह बढ़रे समें पांच परतर का इंकRIज उहा 25 में की है तरक त्यक्तिए है ओर किसी को तुम्हें अब काटना चमा पांस से करड़ी से पचीस बार कर दाजा कि शार से चर बार छार ते बार में क्टेश्चा से बार में 2 से से चार बार में 3 से काट होगे यह चार बार में, 3 से काट होगे, 7 बार में, यानि की रेसियो फाइनली तुम्हारा क्या बचा? 4 रेसियो 7 और यह अमारा एंसर है, option नम्मर डी 4 रेसियो 7 बिलको लिया आसान सवाल, ठीक है, जलो, next सवाल क्यों दखते हैं, next हम लोगों का क्या है नेक्स में देखो क्या नेक्स तो और भी आसान है बोल रहा है if 30% and 25% of the rice and tea produced by raghu remain unsold 30% और 25% जो है rice और टी का unsold हो जाता है then what is the percentage share of unsold rice and tea out of total production total production का क्या देखो जहां पर सबसे पहले तुम total production निकालने जाओ या थाइस हो का something मैंने माल लिया यहां से total production जो है वह एक हजार या कुछ भी माल लो सौ ही मालना चलो ठीक है कितना माल लो सौ माल अब सौ के according तुम जहां से solve करो ऊपर वाले graph को ignore करो दो इस सवाल के लिए नीचे वाले यहीं से चलो कि सौ है सौ के टेबल बना हुआ है ठीक है तो जब सौ के आरा का 25 परसेंट जो है वह बीक नहीं पाता है 25 मतलब क्या हो गया चार चार से जब काट होगे तो 4.5 तो जो बीक नहीं पाया वह कौन-कौन साइट 9 प्लस में 4.5 13.5 यूज वली हमारा इंसर आगया लेकिन तो समझ लो कि हम लोगा ने माना था 100 अब यहां से पूछा वाट परसेंटेज ऑफ अन्सोल्ड राइप प्राइस एंड टी आउट अफ दा टोटल प्रोड़क्शन ऑफ रगू से कितना है ठीक है तो टोटल प्रोड़क्शन का जो तुम बात करोगे तो टोटल प्रोड़क्शन तो तुम नहीं जहां पर माल लिए था 100 अब प्रोड़क्शन के सवाल गुज गई थी वह सवावल क्या थी फाइव इस्ट्वेंट फॉम्स कॉलेज वेंट फोर अकमप्टिशन एंड चूज ऑटल फोर स्टेंग वेर एट रूम सार अलोटेट कितना रूम अलोट हुआ आठ रूम पांच लोग के लिए ठीक है वाट हुआ थे फोरबिटी देट ओ अलाव्ट फाइव स्ट्रेंट ऑक्यूपई इस कूपय गूंपी वो सभी स्ट्रेंट different करें नहीं इस probability क्या है तो देखो तुम्हारे पास 5 स्टुडेंट है और इप च्टुडेंट के पास चॉइस कितनी है यह निकालो पहले के पास आठ वेसे कोई आठ चॉइस कर सकता है रूम का दूसरा प्रेंट क्या करेगा कि एक कम चॉइस करेगा क्योंकि एक रूम तो हो चुका यानि कि साथ उसी तरीके से तीसरा उसी तरीके से चौथा उसी तरीके से पाँच भाग यह तुम्हारा निकल गया फेबरेबल ठीक है टोटल नंबर ऑफ सेंपल इस तुम निकालोगे तो पहले बॉक्स में आठ गुने में आठ गुने में आठ गुने में आठ गु हाई देतो फोर से कट जागा दो बार में टू से कट गया थिरी बार में एट और एट तुम्हारा क्या हो गया खतम हो गया यानि कि 105 बटे में एट का क्यों हमारा होता है 512 और यह हमारा एंसर है 105 बटे में क्या 500 by 12 अप्शन नमबर बडियोगों च satynex号 समझा रहता होंग्राफ क्या थोस अजयाएं संच हो ग्राफ में क्या बढ़ रहा है इंट फेमेlekaisं यंप्वॉई इंप्लॉई में वे spricht अ बैंक इन हंड्रेट्स दूरिंग देयर 2015 ठीक है 2015 में बहुत सारे बैंकों का जो है मेल और फिमेल का तुम्हें रेश्यों दिये वह यानि कि पहला जो है वह फिमेल और दूसरा जो है वह तुम्हारा मेल ठीक है अब जहां से देखो नीचे वह लग लगा है नमबर टोटल इंप्लोई रिक्वेटेड इस फोर जिरो फाइव डवल जिरो ठीक है यानि कि 40,500 टोटल इंप्लोई रिक्वेट है समझू यहां पर क्या है कि अगर मालो तो HDFC में तुम बोल रहे हो तो 405,000 का तुमने लिख दिया 24% ठीक है तो इतना तुमने एड किया अगर तुम से पूछ दे कि 2016 में HDFC में कितने इंप्लोई थे तो तुम क्या बोलोगे कि 2015 में इतने इंप्लोई थे और इसमें तुमने एड किया यहां से कार्ट दिये तो 405 ग जी को सॉल्फ कर देते हुए इस्टी जी को समझते हुए हम लोग का सवाल जो बोलेगा उसके अकॉर्डिक हमें करते चले जाना है ठीक है दो क्या बोल रहा है सवाल में वाट इस दा एवरेज नंबर ओफ फीमेल इंप्लोई फॉर आल दे बैंक्स टुगेधर तुगेधर 525 बाइ में तुम क्या कर दोगे 6 से डिवाइट करोगे तो यह उपर में एड होके आएगा 2505 चुकि सारा चीज 100 में तो इसे क्या करो 100 से गुना भी कर दो आई में 6 और इसी को जब तुम सॉल्फ करोगे तो यही तुम्हें देगा 41750 अब देखो यहां पे न दो चीजे सबसे पहले यहां पर जोडना चलो ठीक है से थोड़ा आसान मान भी लेते हैं यहां पर देना तो थोड़ा कस्ठ है ठीक है तो इसको तुम यहां पर चीज और कर सकते हो क्या कि इसमें कोई उल्हां कर लो गों क्या है तुम्हारा 345 i425 यह चीजें एक common सा average मान लो जिसको मैंने मान लिया 400 ठीक है अब 400 से इसकी दूरी देखो क्या है माइनस 55 प्लस 25 प्लस 5 माइनस 75 प्लस 80 प्लस 125 और यह सारे पाट को तुम क्या करो तो एड कर दो यानि कि माइनस वाला माइनस से बाकि सारे पाट को ऐड करोगे तो डिमेनिंग तुम्हें मिलेगा 105 तो तुम्हारा जो final average होगा वह final average क्या होगा मान था तुमने 400 यह 105 तुम्हारा प्लस में आया यानि कि exceed कर रहा है out of कितना six इसे जब solve करोगे तो यह तुम्हें देगा 17.5 और यही तुम्हारा add होने के बाद होगा 417.5 चुकि यह सारी चीजे जो है 100 में है तो 100 से यहां गुना कर दोगे तो यही तुम्हें देगा 41750 और यही हमारा answer है 41750 option number ठीक है तो दो तरीके से तुम्हें निकाल सकते हैं जो तुम्हें सुटेबल लगे उसके तरीके से तुम्हें चले जाना है ठीक है next सवाल में देखो क्या बोल रहा है next में बोल रहा है what is the ratio of the male employee in idfc and dcb idfc और dcb में male employee देखो idfc में male employee कितना है तुम्हारा 225 और dcb में कितना 435 यानी 435 ने दोसूपच्चिस कर दो ठीक है बटे में hdfc और axis में साथ में HDFC में कितना है तुम्हारा HDFC में है तुम्हारा 480 और Axis में तुम्हारा कितना है Axis में 375 अब या तो तुम इसे जोड़के काट लो या जैसे काट लो इसमें क्या ना कि तुम अगर थोड़ा सब दिमाग लागा कि इसे काटो गे थोड़ा चीजे थोड़ी आसान हो जाएगे इसे तुम 15 से काटोगे त तो यह तुम्हें देगा 30 वारत अब इसे कातोगे तो यह तुम्हें देगा 25 ठीक है तो 29 Plus 15 होता है तुम्हारा 44 और 32 25 खता हमारा 57 ठीक है अब यह नहीं कटने वाला है तो यह निंद मत्मरा एंसर क्या वाला हमेरा एंसर तो दो क्या बोला है तुम्हें सवाल में इंप्लॉई इन आईसी आईसी आई दूरिंग 2016 में जो इंप्लॉई थे और अप्रोक्सिमेटली वाट परसेंटेज मोर दें दाइंप्लॉई इन एक्सिस बैंक टो गेज़र एक्सिस में जितना थे उनसे कितना परसेंट अब देखो और फीमेल 2015 में था वो था 40500 ठीक है अब बात करते हैं आईसी आईसी आई में तो कितना है 16 परसेंट है तो किसका सोलो परसेंट है 40500 का 16 बाई में हंडर्ड है सॉल्फ करोगे इसे तो सॉल्फ करने के बाद यह मिलेगा 94980 फिर उसी तरीके से एक्सिस का निकालोगे एक्सिस का है तुम्हारा 32500 प्लस में 37500 और प्लस में 40500 का 18 बाई में हंडर्ड इससे जब तुम सॉल्फ करोगे तो यह तुम्हें करेगा 77290 ठीक है साफसाब पुछा ओफ पर्सेंटेज मोर दैंप्र यानि 77 निकालना है तो इसे त्म दो तरीके से निकाल सकते तो या तो 77 data 94 भूल के निकालो ठीक है जो यससे निकालना है वैसे का लो आइंसर है लगuin में वहां से आहारे है निकालना है पर्सेंटेज मौर ठीक है जब तुम 94 में 77 घटा होगे तो यह तुम्हें कितना देगा इन दोनों का डिफरेंस कितने का है 17 का है ठीक है यानि कि 17 आउट ऑफ कितना 77 गुने में क्या कर दो सब्सक्राइब बस इसे ही तुम सॉल्व करोगे तो इसी को सॉल्व करने वाद तुम्हें अंसर लगभग में मिल जाएगा यह तुम्हें 22.07 परसंट एप रॉक्स में देता है इसी चीज को हम लोगों नहीं हैं से लिया है 22.08 परसंट क्या दिया है 22.08 परसंट और यह हमारा आप्रॉक्स में आपसान नंबर सी 22.08 परसेंट ठीक है चलो नेक्स सवाल को चलते हैं नेक्स सवाल हम लोगों का क्या बूल रहा है कि दो नेक्स सवाल में क्या बूल रहा है कि employee in HDFC during 2017 increased by 20% when compared to the previous year previous year के तुलना में तो मतलब प्लस में 4800 ठीक है ट्रिपल जिरो अब 2016 में जब आओगे तो HDFC में रिक्वेटेट को तुम देखोगे तो HDFC में तुम रिक्वेटेट को देखोगे तो HDFC की percentage है 24% यानि 405 गुने में क्या 24 इसी को फाइनली जब तुम सॉल्फ करोगे तो यह तुम्हें देगा 110 220 यह क्या निकल गया 2016 का तुम्हें HDFC में कितने employee हैं यह तुम्हें निकल अब 2017 में देखो क्या है तुम्हेरा 2017 में बोल रखा है कि यह जो है 20% से बढ़ जाता है तो 120 बटे में 100 लिग दिया अब क्या बोल रहा है then what is the approximate percentage change in the female employee female employee में क्या approximate percentage चेंज आए डियूरिंग 15-17 15 में हमारा है 52500 और 17 का हमें में निकालना है if the ratio of male to female in HDFC is 5 ratio 4 in 2017 2017 में HDFC का ratio है male female का वह है 5 ratio 4 तो female की बात करेंगा तो female क्या हो जाएगा हमारा 4 by में कितना 9 यानि 2017 में female निकल गया हमारा इसे तुम्हारा काट शाट लेते है ठीक है यानि कि फाइनली तुम्हें यहां से क्या मिल गया 3674 गुने में क्या 16 जब multiply करोगे से तो यह तुम्हें देगा 58784 ठीक है तो चुकि यहां से ने इसे थोड़ा सा 500 ही है तो इस वाले पार्ट को जो है तुम क्या करो इग्नोर करो क्योंकि इसकी अगर परसेंटेज वाले तुम निकालोगे ज्यादा यहां तुम इतना इग्नोर कर सकते हो है तुम्हारा क्या 58 और 52 इसी को तुम्हें कोंपेर करना अगर यह उसे चीजे और सिंपलेस्ट फ़र में हो रहे तो उसे कर दो नहीं तो यहीं से कॉंपेर इंजन अगर तुम कर सकते है तो कर DOzem मुझे आसान लग रहा है यहां पर आप्एर करने में इस चीजों को सौट करने में तो हैं क्या कर दोंगा इसे चार से काट दोंगा तेरा बार में चार से इसे भी काटने को सुस्ट करोंगा लेकिन यह 0.5 अब इतना जब आया ना तो मुझे पता चल गया कि इसे इसे चार से मारा यह 0. protagonist क्यों धेक कि तेरा कर जब तुम 10 निकालोगे तो तुम्हें 3 डिकालोगे तो वह तुम्हें लगभग में क्या क्या देगा तो 1.3 का मतलब क्या है 13 में तुम है लगव 1.3 dyna 13 में जब तुम 1.3 अड़ा करोगत तो क्या हो जाएगा 14 14.3 अभी भी तुम 14.5 तक नहीं पहुचे और यहां पर तुम्हारा थोड़ा सा ज्यादा ही होगा क्योंकि यह 784 है ठीक है तो देफिनेटली थोड़ा ज्यादा का मतलब क्या है कि 10 परसंट से थोड़ा ही ज्यादा एक ही ऑप्सने 10 परसंट से थोड़ा ज्यादा वाला हो कांसा है 12 ठीक है और तुम यहां से इंक्रीज में निकाल लो 1.5 का इंक्रीज हो रहा है आउट ओफ 13 गुने में 100 ठीक है जब में सहुलियत मिले वैसे तुमें से कर लो ठीक है चलो नेक्स सवाल और आखरी सवाल के और मुख चलते हैं क्या बोलगा आखरी सवाल इफ दर रेशियो आफ पियो क्लरक और स्पेशलिस्ट ऑफिसर दूरें 2016 इन DCB is 875 पियो क्लरक और स्पेशलिस्ट का DCB में जो है आग त सबसे पहले हमको 2016 का निकालना पड़ेगा तो 2016 में DCB में है कितना 2016 में हो जाएगा 34500 प्लस में 43500 और प्लस में 405 का 12 ठीक है जब तुम इसे एड करोगे तो एड करने के बाद यह तुम्हें देगा 82860 अब इसी का तुम्हें रेशियो दिये हुए है वो रेशियो क्या क क्या दिये हुए है फीमेल अगर पीयों का बात करें हम लोग तो पीयों क्या हो जाएगा आठ बटे में 8 प्लस साथ 15 और पांच कितना हो जाता है बीस अगर तुम्हें आश्यस्वेश्ट बात करो गतो तो इस पेसलिस्ट हो जाएगा तुम्हारा 5 बटे में 20 लेकिन यह त 70% और 40% प्योंट प्योंट जो था 2016 के दर्मियान वो क्या था फीमेल ठीक है तो पीओ कितना था 75% इसके फ्रेक्शनल वैली होती है थी भाइ में फॉर यह था 40% से 40 का ऐसे ही लिख दो 20 से कट दो दो बार में 5 गुना 2 क्या होता है अधि रिख है चार में कर दो जाने speaking जाने क्रेंब तूम्ह आप में 10 यहाँ से मिल लिख निकालना है आउट रख्यार्प मासा अफ्केश्क begitu 860 यहां पर तुम मल्टिप्लाई करोगे तो यह मल्टिप्लाई करने को बाद इसली तुम्हें 16572 दे देगा और इसी के साथ हमारा जो एंसर है अगर अच्छी लगे तो लाइक करना न भूना एक है चलो थैंक यू